MP Police Constable परीक्षा का रिजल्ट कब जारी करेंगे, क्या होगा, कुछ समझ में नहीं आ रहा। मध्य प्रदेश में बहुत सारे, लगभग एक आखिरी खबर पड़ी थी कि इक्कीस हजार से अधिक पदों पर जो रिजल्ट जारी नहीं किए जा रहे हैं। मुझे समझ नहीं आता हम लोग भर्ती प्रक्रिया में इस तरीके की स्थिति में क्यों आ गए। हमारे पास में हम एक भर्ती ठीक से नहीं करा पाते, पटवारी कराई तो वो भी विवाद के घेरे में, कांस्टेबल का रिजल्ट अभी तक नहीं दे पाए, पीएससी चार पांच साल लगातार लगा दिए है ना। बहुत सारी अन्य विभागों की भर्तियों में भी ये समस्या क्यों है मध्य प्रदेश में। माननीय मुख्यमंत्री जी, आपसे निवेदन है कि कुछ ऐसा कार्य करें कि जो नियमित ईमानदारी से भर्ती समय पर हो जाए। विद्यार्थी लाखों की संख्या में जो है तैयारी करता, अपने सपनों को सजोता कि पुलिस कांस्टेबल बनेगा, एसआई बनेगा, पटवारी बनेगा, पीएससी में जाएगा। आप उनकी मांगों को समझे। आज भी खबर छपी कि सिपाही के सात हजार नब्बे जो कांस्टेबल के पोस्ट थे उनका रिजल्ट अटका। पुलिस आरक्षक के सात हजार नब्बे पदों के लिए पिछले साल छब्बीस जून को जो नोटिफिकेशन दो हज़ार तेईस में आया था, जिसकी एग्जाम बारह सितंबर को हो गई। अक्टूबर हो गया, नवंबर हो गया, दिसंबर हो गया, जनवरी, चार महीने हो रहे हैं, लेकिन अभी तक रिजल्ट का कोई अता पता नहीं है। चयनितों की सेकेंड फेज की परीक्षा अभी तक शुरू हो जाती। अब रिजल्ट इतने समय रोक कर उसमें क्या धांधली हो जाए, क्या चीजें हो जाए, किसको पता। फिर एक नॉर्मलाइजेशन की जो डकवर्थ लुईस का नियम है नॉर्मलाइजेशन, वो लोगों को समझ नहीं आता कि भैया क्या कैसे होता है, है ना। तो वो नॉर्मलाइजेशन भी एक अलग अपने आप में चुनौतीपूर्ण कार्य है, तो उसको भी समझना होता है। दूसरा कि समय से अगर आप रिजल्ट जारी करते हैं तो उसको ये पता चल जाए पास हो तो अगली चरण की तैयारी करे और फेल हो तो अपना भविष्य दूसरी तरीके से देखे, अधर में आप उसको लटका देते हैं। बार बार मैं मांग कर रहा हूँ इस मंच से कि आप जल्द से जल्द पेंडिंग रिजल्ट की जो है समीक्षा करें और उनको जारी करने का <laughs> प्रयास करें।